नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं Uttarakhand की खास खबरों पर। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए पिथौरागढ़ नगर पालिका क्षेत्र में आज शनिवार से साप्ताहिक लॉकडाउन शुरू हो गया है। इस दौरान स्वास्थ्य विभाग की टीमें पालिका क्षेत्र में लोगों के सैंपल लेंगी। कोरोना संक्रमण को देखते हुए पिथौरागढ़ नगरीय क्षेत्र में सारी दुकानें बंद रहेंगी। धारचूला सहित कई स्थानों पर वाहनों की हल्की आवाजाही रही है। बैंक, एटीएम और सरकारी कार्यालय खुले रहे, लेकिन यहां भी सन्नाटा पसरा रहा है। नगर में मेडिकल स्टोर, सब्जी और दूध की दुकानें खुली रहीं। Uttarakhand की राजधानी देहरादून में शनिवार को बादल छाए रहे। डोईवाला, मसूरी, रुद्रप्रयाग, चमोली, श्रीनगर सहित राज्य के अधिकतर इलाकों में बादल छाए रहे हैं। देहरादून के कुछ इलाकों में बूंदाबांदी भी हुई है, जिससे ठंड में और इजाफा हो गया है। हालांकि दोपहर 12 बजे के बाद दून में हल्की धूप भी निकल आई है। हरिद्वार में धुंध छाई रही, जिससे सूरज नहीं दिखा है। ठंड होने से उंगलियों में गलन महसूस हो रही है। ठंड से बचाव के लिए लोग घरों में ही कैद हैं। वहीं पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी की संभावना जताई जा रही है। Uttarakhand में राजकीय मेडिकल कॉलेज श्रीनगर में तिरानवे वर्षीय बुजुर्ग महिला कोरोना को हराकर घर लौट गई है। बुजुर्ग के स्वस्थ होकर लौटने पर परिजनों ने इस कॉलेज की ओर से नए साल का तोहफा बताया है। मेडिकल कॉलेज के अनुसार यह Uttarakhand का पहला मामला है जब इतनी उम्र का कोई संक्रमित स्वस्थ होकर घर लौटा है। सुरजी देवी अपने परिवार के साथ पौड़ी में रहती हैं। उनको खांसी और भूख न लगने पर 3 दिसंबर को जिला अस्पताल पौड़ी में भर्ती कराया गया था। सीटी और अन्य जांच कराने के बाद चिकित्सकों ने उनको कोरोना संदिग्ध बताकर रेफर किया था। Uttarakhand के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत दिल्ली AIIMS से डिस्चार्ज हो गए हैं। CM पूरी तरीके से स्वस्थ हैं, लेकिन उन्हें फिलहाल कुछ दिनों के लिए होम आइसोलेशन में रहना पड़ेगा। गौरतलब है कि कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद CM त्रिवेंद्र सिंह रावत को दून हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था, लेकिन बुखार और फेफड़ों में संक्रमण की वजह से उन्हें 28 दिसंबर को AIIMS दिल्ली के लिए रेफर किया गया था। CM के स्वस्थ होने के बाद कैबिनेट मंत्रियों और वरिष्ठ नेताओं सहित भाजपा कार्यकर्ताओं में खुशी की लहर है। हालांकि डिस्चार्ज होने के बाद CM त्रिवेंद्र सिंह रावत दून में ही रहेंगे। वह दिल्ली स्थित आवास में होम आइसोलेशन में ही रहेंगे। नेता प्रतिपक्ष इंदिरा हृदयेश ने BJP सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि प्रदेश में भाजपा सरकार की विफलताओं के चलते 2022 में Uttarakhand में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। इससे पहले 2021 में भाजपा में बड़ा भूचाल आने वाला है। भाजपा के तमाम नेता और विधायक उनके संपर्क में हैं। नेता प्रतिपक्ष ने कहा है कि आगामी चुनाव को देखते हुए भाजपा के तमाम नेता उनसे वार्ता में लगे हुए हैं, जिसके चलते पार्टी हाईकमान की हरी झंडी का इंतजार किया जा रहा है। शुक्रवार को वरिष्ठ नेताओं से बातचीत भी हुई है। हरिद्वार पुलिस ने एक ऐसे ठग को गिरफ्तार किया है जिसने पहले लड़की बनकर बुजुर्ग से चैट की, बाद में चैट के आधार पर उसी बुजुर्ग को फर्जी इंस्पेक्टर बनकर ब्लैकमेल किया है। जी हां, प्रभारी निरीक्षक ज्वालापुर कोतवाली प्रवीण कोश्यारी ने बताया कि महेंद्र केला निवासी कोलकाता की ओर से एक लिखित शिकायत भेजी गई थी। इसमें पीड़ित ने बताया था कि पहले उनके Facebook पर एक लड़की ने फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी और उन दोनों के बीच चैट शुरू हो गई। चैट शुरू होते ही उनकी दोस्ती और गहरी हो गई। इसके बाद एक मोबाइल नंबर पर उनके व्हाट्सएप पर इंस्पेक्टर के बतौर कॉल आना शुरू हो गए थे, मैसेज आने लगे और चैट के नाम पर ब्लैकमेलिंग शुरू कर दी गई। यही नहीं, उनसे पैसे भी मांगे गए हैं। इसी की शिकायत के आधार पर पुलिस अधीक्षक ने मुकदमा दर्ज कर लिया है और नंबर को ट्रेस किया जा रहा है।
फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। ज्यादा खबरों के लिए आप हमारे साथ लगातार बने रहें। नमस्कार।